सुप्रीम कोर्ट के आदिश के बाद आयोध्या में राम मंदिर निर्मार का मार्ग प्रसस्त हुआ तो भारत के कोने कोने से राम भक्त आज आयोध्या पहुचने लगे ऐसे ही पाच लोग सेतु एक्सप्रेस ट्रेंज से सर पर पूजित इट रखकर रामिश्वरम से आयोध्या पहुचे रेल्वे स्टेशन पर उतरते ही उनका स्वागत किया गया और इसके बाद जैशी राम की नारे से पूरा रेल्वे स्टेशन गुंज उठा हाला कि या हिंदी अंग्रेजी भासा नहीं जानते थे इसलिए आयोध्या में जो मदरासी रहती है उन्हीं में से एक महिला शांती अम्मा ने दुभाश्य की भूमी का निभाई या लोग राम जर्म भूमी नियास के अद्रक्ष महांदर नित्य गुपाल दास समय साधू संतों से मिलेंगे उनका अशिरवाद लेंगे और उसके बाद साथ लाई पूजित इट रामकार सिवक पुरम में सौफ कर वापस लोट जाएंगे जिन इटो को यहां अपने साथ अयुद्यानाई हैं उसकी पहले रामिश्वरम में पूजा की गई थी सबसे पहले अनित्य गुपाल दास के पास जाकर आशिरवाद लेंगे तब उसके बाद रामकार सिवक पुरम में रखेंगे रामनाथ पुरम में जाकर रामनाथ स्वामी की पूजा करके तब यहां से चलेंगे सत्तर तारिक को यहां से जाएंगे और इनको कार्थिक माज़र चलता है और दीब जलता है उसे यहां पर दीब जला कर खुशी मना कर लड़ू बाट कर यहां से 108 दीप जला कर जाएंगे निर्थ गोपाल दास महराज जी जो है उनके पास ले जाके आशिरबाद लेके तब यह जो के वहां पर का रामसेवक पुरम में रखेंगे लोगे मलब कैसे कहां से आएंगे इंगेंद वंदिने ओलो नाला चिंगे वंदिन तीर पुरम में जाके इसका पूजा करके रामनाथ स्वामी का इन पत्थर को ले जाके पूजा करके तब यह चलें। यह 17 तारिक को यहाँ से जाएंगे वहां इनका जो है कार्ति का जो मास चलता है दिया जलता है जिसे अपने अहां उशिए यहां दिया जला के खुशी में यह लड़नु बाटके तब जाएंगे नाड मोलोगा वोगर वीट लेए नूथ ये तसलिवा खाथ दीप जो है एक सो आठ दीप ये जला के तब जाएंगे आपका नम क्या है हमेरा नाम से आप कि